अगर डेफिनेट इंटीग्रेशन में इंटीग्रेशन का जो लिमिट है वो जीरो से पाई बाई टू हो और फंक्शन में क्या हो, साइन के power n x upon sine के power n x plus cos के पावर एन एक्स हो, तो इसका आंसर आएगा पाई बाई फोर। या फिर आप ऐसे भी देख सकते हो, जीरो से पाई बाई टू हो, कॉस के power n x upon sine के power n x plus cos के पावर एन एक्स हो, तो भी आंसर पाई बाई फोर आएगा। जैसे मान लो यहाँ देखो साइन जी लिमिट क्या है, जीरो से पाई बाई टू है, साइन के पावर फोर एक्स है और अपॉन में साइन के power four x plus cos के पावर फोर एक्स है ना, पावर हर जगह सेम है, तो इसका भी आंसर होगा पाई बाई फोर। यहाँ देखो जीरो से पाई बाई टू है और कॉस के पावर फाइव एक्स है, साइन के power five x plus cos के पावर फाइव एक्स है, हर जगह पावर सेम है और ऊपर में कॉस है नीचे साइन कॉस है, इसका भी आंसर क्या आएगा, पाई बाई फोर आएगा, सही ना, पाई बाई फोर। यहाँ देखो जीरो से पाई बाई टू है, यहाँ पर रूट अंडर साइन एक्स है, root under sine x plus root under cos x, तो रूट का मतलब होता है पावर वन बाई टू होना, तो यहाँ भी पावर वन बाई टू, यहाँ पावर वन बाई टू, यहाँ पावर वन बाई टू है ना, तो ये इसी फॉर्म में है, तो क्या आएगा इसका आंसर पाई बाई फोर आएगा। यहाँ देखो यहाँ पे जीरो से पाई बाई टू है, साइन के power three by two, sine के power three by two, cos के पावर थ्री बाई टू है, सही ना, तो इसका भी आंसर क्या आएगा, पाई बाई फोर आएगा।